अब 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 फिर से आप सबका बहुत सब्सक्राइब करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं creative common license के बारे में किस तरह से आप से यूज कर सकते हैं और अपने विव सबस्राइब पर ब्रा सकते हैं सार साथ पैसा भी कमा सकते हैं सो प्लीज शुरू से लेकर लास तक ये वीडियो शुरूर देखिए अब क्रेटिव कॉमन लाइसेंस होता क्या है अब एक परे बैंडर ने अपनी एक लेटिस्ट मुवी का ट्रेलर डाल दिया यूटीव पर ठेक है अब वो बैंडर क्या चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा मुवी का ट्रेलर पहुंच जाए ताहिंगा प्रमोशन हो और ज्यादा से ज्यादा लोग मुवी को देखने है तो वह वह वहां पर क्या करतेby को चाहकर अपन अपनी वीडियो वीडियो क अपते आध्वांस जो ओपिछ्ट उप्छिन होती है इसमेंस्यौत पर युचिन ह क्योंकि नहीं करते हैं कि वह हंते नहीं कि हमारे चेल्ट ही ज्मारा से ज्यादत ज्यादत लोगyd, लेकिन लेकिन बहुत सारी ऐसी मूवी सब्लबुन ऑफ पक्र जो है जिये हैं, बाइस चीज पर क्या है कि आप उस अपक्रेटिव को सब्सक्राइब ट्रेंस को, जो है license को कि आप उस trailer को जो है या किसी movie को जो है use कर सकते हैं आपको YouTube पर बहुत साड़ी ऐसी videos मिल जाएंगी जो creative comments के अंदर आती हैं और उनके जो honors हैं वो permission देते हैं कि yes आप इस video को download करने के बाद थोड़ा बहुत edit करने के बाद YouTube पर upload कर सकते हैं अगर मैं 2016 की बात करूं तो उस time पर क्या था कि आप वहाँ पर यूट्यूब को एडिटर हुआ करना पर था लेकिन अभी 2017 को बंद कर दिया गया था तो अब जो है आप उस video को डाउलोड करने के बार upload कर सकते हैं और वहाँ पर आपको देना होता है creative comments के अंदर रखा है तो यह ऐसा बिल्कूब न करते हैं और उसे जो है अपने जैनल अप्लोड करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपकी मेहनत बहुत ही ज्यादा कम होगी चरफ पर तरफ आपको तो तो रहा जो मूजिक करना पड़ेगा तो उसके बाद जो है आप उस video को जो है अपने चैनल पर अप्लोड करने के बाद क्रेटीव कॉमेंस का लाइसन वह शो कर देता है कि उससे लगता कि शायद क्योंकि ज्यादा मुस्ति लोग माई यह लोग जान बूच करते हुँआ पता ही नियुकर कुंस को जो है वो गलत तरीके से ले ले लेते हैं अब उसने मेरी वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड कर रहे हैं तो उन लोगों ने यह नहीं देखा कि उस वीडियो को अक्षि में मालक कौन था वो किसने वीडियो का कॉंटेंट था और आप अगर उस वीडियो को जो है अप्लोड करते हैं तो फिर आपको स्ट्रेक मिल सकती है लेकिन इस पुर्णर ने जो उसे monetize भी कर सकते हैं, पैसा भी कमा सकते हैं, व्यूस भी ले सकते हैं, और सब्स्राइबर जो हैं वहाँ से ले सकते हैं, तो यहाँ पर जो है मैं आपको practically करके दिखाता हूँ कि किस तरह से जो है आप creative comments की जो वीडियो होती हैं, तो चलिए मेरे PC में चलते हैं, और वहाँ पर जाकरे मैं आपको step by step दिखाता हूँ कि किस तरह से आप YouTube पर यह सर्च कर सकते हैं, हमें काफी सारी वीडियो जो है देखने को मिल रही हैं, यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर बोलीवोड ट्रेलर सेर्च क्यों नहीं किया, तो आप समझ सकते हैं कि जितने भी वहाँ पर थमनेल जो है वो देखने को मिलते हैं, मतलब मेरी ओडियंस को दिखाने लाइक नहीं थे, इसलिए मैंने यहाँ पर सर्च किया रोटी तो आप समझ सकते हैं आप ट्रेलर को भी यहाँ अपने सर्च करने के बाद वहाँ पर जो है क्रेटिव कॉमन लाइसेंस वाली वीडियो जो है देख सकते हैं यहाँ पर आप इस विडियो को मैं ने रखिये तो यहाँ पर एक कुगिंग चेनल है तो यहाँ पर इन्हों ने लाइसन्स दे रखा यहाँ पर Polizeid लाइशन्स का यपू द कर कर सकते हैं तो याप मैं आपको यह बताना चांगा कि आप इस वीडियो को डाउनलोड करने के बाद जिस भी वीडियो को जो है फॉर आप यूज करना चाहते हैं जिसने लाइसंस के लिए आपको जो है प्रमीशन दे रखी है आप वहां पर थोड़ा बहुत म्यूजिक जरू कर दिया थोड़ा बहुत वहां पर जरूर मिक्स कीजिए दूसरी सबसे में चीज यह जरूर द्यान में रखें यह नहीं है कि अब मान लीजिए जिनका यह चैनल है तो इन्होंने मान ली जब यहां पर स्टैंडर्ट लाइसंस दिया है यहां पर यहांने की यूट्यूब स तो यह चैनल टे जो है यह आपको वहाँ पर श्राइक दे सकनिये क्योंकि इन्होंने प्रविशन नहीं दी है किसी ओर ने इनकी विडियो अप्लोर करकर जाओ कि इसका मतलब यह नहीं है कि आप उस वीडियो को यूज्ट कर सकते इस लिए आप ध्यान दी जिब यहां पर ह साथ है क्या यह उंनकी ही वीडियोस है चले मैं यहां पर चैनल की ओनर है तो इस तरह से जो है अगर आप किसी मूवी का ट्रेलर डाउनलोड करते हैं और उससे अपने चैनल पर अप्लोड करते हैं क्रेटिव कॉमेंस देखने बार ये ज़रूर दियान दीजिए उस चैनल का जो प्रोड़क्शन होस है जो उनका मेन चैनल है ど आपको सिर्फर है जों का मेन चैनल है किसी भी सार गामा की अगर मैं बात करूँ तो वहां पर उनके चैनल पर जाकर देखें कि तो उन्होंने सच्ची में चीज़ का ट्रेक्टिव कोमेंस का लासेंस दे रखाए यह तो नहीं है कि उन्होंने वहाँ पर यूट्यूब का जो स्टैंडर लाइसंस दिया है और कोई मेरे जैसा उस वीडियो को डाउनलोड करता है और अपने चैनल पर अप्लोड करता है और बोलता है कि वीडियो और दूसरे ने उसे डाउनलोड किया अप्लोड किया और ट्रेटिक कोमेंस के अंटर डाल दिया इससे आपको स्टैक मिल सकती है मैं यह बार बार इसलिए बोल रहा हूं तांकि कोई यूट्यूबर इस चीज़ को लेकर गलती ना हो अगर आपकी गलती इस चीज़ क करें साथ सार अब अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बहुत धन्यवाद आपने इतना ट्रेम निकाला हमारी इस वीडियो को देखने के लिए बगवां करें आपका दें बहुत नीजा रहा है